नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 17 नवंबर का The Hindu Newspaper और पीआईबी का इंपॉर्टेंट Current Affairs. PIB आपको पता है सरकार की सरकारी वेबसाइट है और The Hindu Newspaper से तो बिल्कुल अवेयर है। हमारा Current Affairs आपके सभी एग्जाम के लिए काम का रहेगा, चाहे आप किसी भी पेपर की तैयारी करते हो। तो लीजिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रेप्स के बारे में। वही ग्रेप्स, अंगूर तो खट्टे हैं, लोमड़ी वाली कहानी बचपन में सुनी होगी। तो सबसे पहले हमें बेसिक जो इंफॉर्मेशन है वो ध्यान रखनी है। जैसे अगर हम ग्रेप्स के बारे में बात करें, एक देखो, चलो एक सवाल भी मैं आपसे पूछ लेता हूं शुरुआत करने से पहले ही। एक ग्रेप्स एक्सपेरिमेंट है वो किस चीज से संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट है, अगर आपको नहीं पता तो बता भी देना, कमेंट सेक्शन में मैं नीचे मेंशन भी कर दूंगा कि वो ग्रेप्स एक्सपेरिमेंट क्या है, और टेलीग्राम पे भी डाल दूंगा जहां पे हमारा एक महीने का Current Affairs जो है सात पेज का फ्री में पीडीएफ होता है, हिंदी English हम दोनों माध्यम में पढ़ाते हैं। तो देखो ग्रेप्स के बारे में बात करें तो ग्रेप्स अंगूर जो है सबसे ज्यादा अगर खेती के बारे में बात करें, इसकी कल्टीवेशन के बारे में बात करें तो वो महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। उसके बाद में कर्नाटक है, Tamil Nadu है, और भी भारत के दूसरे राज्य हैं, सभी के बारे में जानने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन टॉप के दो तीन आपको ध्यान रखना है बस कि सबसे ज्यादा अंगूर कहां पे क्या देखने को मिलते हैं। जैसे केला होता है ना, केला, वही केला बनाना जो वो भी महाराष्ट्र में आपको बहुत ज्यादा खेती उसकी देखने को मिलेगी, ठीक है। अब इसकी खेती के लिए कैसा क्या मौसम चाहिए, कैसा वेदर चाहिए, तो देखो hot dry and long summer चाहिए। टेम्परेचर के बारे में बात करें 15 से 40 डिग्री का टेम्परेचर होना चाहिए। रेनफॉल की बात करें तो 500 से 600 एमएम की बारिश वर्षा रेनफॉल चाहिए, बिल्कुल ठीक है। और अगर हम बात करें एवरेज यील्ड जो है ग्रेप्स की प्यारे भारत में, वो लगभग 30 टन पर हेक्टेयर के आसपास है। बिल्कुल देखो आज संडे को The Hindu में मैगजीन का जो पोर्शन आता है उसमें मेंशन था, तो ये हमने बात की है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है पेपर में डायरेक्ट वहां से क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। जैसे कि एक सवाल के बारे में बात करें, जून दो हज़ार चौबीस का जो Civil service prelims examination था उसमें सवाल डायरेक्ट पूछा गया था और वो बिल्कुल पेपर से छह सात दिन पहले ही The Hindu paper में चर्चा में था, कोकोआ वाला, और मार्च में भी चर्चा में था। तो टेंशन फ्री रह के पढ़ाई किया करो। मैं ऐसे ही यूं ही नहीं बोलता हूं कि हमारे पढ़ाई से ना आए तो अनसब्सक्राइब कर देना, उसके पीछे बहुत बड़ा लॉजिक होता है, क्योंकि हम किसी दूसरे के भरोसे अपना नहीं छोड़ते हैं, मैं खुद से कंटेंट लिखता हूं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे India और जापान साइन करते हैं agreement for unicorn maths for naval warship के लिए, ठीक है। ये क्या है यूनिकॉर्न? ये है यूनिफाइड कॉम्प्लेक्स रेडियो एंटीना, ठीक है। तो ध्यान रखना बस, और इतना खास कुछ इसमें है नहीं। नेक्स्ट हम बात करेंगे हॉर्नबिल के बारे में। कौन सा बिल? हॉर्नबिल। देखो वैसे तो हम बात करें हॉर्नबिल क्या है, देखो एक बर्ड है, एक पक्षी की प्रजाति है, बिल्कुल ये ये पाया जाते हैं ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल अफ्रीका, एशिया, मलेशिया में देखने को मिलते हैं। लेकिन आपको यह भी यहां पे ध्यान रखना है कि भारत में हॉर्नबिल की सभी प्रजातियां तो नहीं पाई जाती हैं, I think नौ दस प्रजातियां जो है हॉर्नबिल की भारत में पाई जाती है, लेकिन आपको नौ दस तो याद नहीं रख पाएंगे क्योंकि सिर्फ यही नहीं है, और भी पढ़ने के लिए बहुत कुछ होता है, बहुत कुछ होता है। तो देखो हॉर्नबिल की जो फेमस प्रजातियां हैं जिनको आयुष्यन के स्टेटस में वल्नरेबल कैटेगराइज किया गया है, जिनका नाम है जैसे ग्रेट हॉर्नबिल है, मालाबार ग्रे हॉर्नबिल है, रेड हॉर्नबिल है। तो देखो ये जो प्रजातियां हैं हॉर्नबिल की हैं और इनका आयुष्मान स्टेटस वल्नरेबल है, तो तीनों को ऐसे करके याद कर लेना, कभी अगर अंदर से भी सवाल पूछ लेगा तो आराम से हटा दोगे, ठीक है। प्यारे भारत की अगर बात करें अब हॉर्नबिल के बारे में और भी कुछ, जैसे कि ये भारत में वेस्टर्न घाट और नॉर्थ ईस्टर्न जो हमारे स्टेट्स हैं उनमें देखने को मिलता है। और ये फ्रूट ईटिंग बर्ड्स होते हैं, ये फलों को खाते हैं बिल्कुल, ठीक है। और अगर हम बात करें ग्रेट हॉर्नबिल स्टेट बर्ड है, कहाँ का है, पक्षी राजकीय, देखो ये अरुणाचल प्रदेश और केरला का है बिल्कुल। और हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में बिल्कुल मनाया भी जाता है, तो आपको इन चीजों के बारे में बिल्कुल ध्यान रखना है। उसके बाद में गाइज हम बात करेंगे यहाँ पे ओमेगा सही की मोबिलिटी के चेयरमैन जो हैं, ये थ्री व्हीलर लेके आ रहे हैं इलेक्ट्रिक। तो देखो चर्चा में था आज इकोनॉमिक जो सेक्शन था The Hindu का, तो उसमें तो जो बैंकिंग के जो बच्चे तैयारी करते हैं बैंक के किसी भी एग्जाम में, तो उनको बिल्कुल इसके बारे में पता होना चाहिए कि ओमेगा सही की मोबिलिटी जो चेयरमैन है इसके उदय नारंग है। कौन है? उदय नारंग है, ठीक है, तो ध्यान रखना है। उसके बाद में गाइज हम बात करेंगे टाइफून मानयी, कहां पे आया हुआ है ये? सुपर टाइफून है, ये फिलीपींस की साइड में वहां पे बिल्कुल आया हुआ है। उसके बाद में बात करेंगे फ्रांसिस्को बगानिया, ये बगानिया है, ये कौन है? इन्होंने जीत लिया है बार्सिलोना मोटो जीपी स्प्रिंट, वही रेस वाला, ठीक है। उसके बाद में बात करेंगे अवाइन बोटुलिज्म, ये क्या है? देखो एक बीमारी है, ज़्यादातर बर्ड्स में देखने को मिलेगी। कुछ बर्ड्स का एक लेक थी, आई थिंक राजस्थान में लेक थी, तो उसमें भी कुछ केसेज आए थे, बर्ड्स की डेथ हो गई थी इसी बीमारी की वजह से, तो ये बिल्कुल आपको थोड़ा ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद में गाइस हम बात करेंगे ई तरंग सिस्टम के बारे में। ई तरंग सिस्टम के बारे में बात करें, कुछ भी इतना स्पेशल बिल्कुल नहीं है, लेकिन आपको जो याद रखने की चीज है वो है कि ये कौन सा मंत्रालय लेके आता है, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इसको लेके आता है। और एक तरह से अपना जो इनका जो सिस्टम होता है कम्युनिकेशन या दूसरे जो भी सिस्टम होते हैं, इसमें थोड़ा सा एक तरह से तेजी आएगी, इससे उनमें इन्हेंसमेंट देखने को मिलेगी, और कुछ भी इतना खास बिल्कुल नहीं है, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद में बात करेंगे एक्सरसाइज पूर्वी प्रहार के बारे में। ये ट्राई सर्विस एक्सरसाइज है। ट्राई सर्विस का मतलब होता है हमारी तीनों सर्विस, जैसे कि हमारी आर्मी हो गई, नेवी हो गई और एयरफोर्स, ठीक है, तीनों इसमें शामिल होती हैं, ठीक है। तो ये प्यारे भारत की ऐसे याद रख लेना। उसके बाद में गाइस बात करेंगे स्कारलेट टनागर, ये क्या है? ये एक बर्ड की प्रजाति है, रिसेंटली चर्चा में थी, तो हमें ध्यान रखना है, ठीक है। उसी के साथ साथ आज हम प्लेस न्यूज में बात करेंगे। प्लेस इन न्यूज में देखो, ये न्यूज में प्लेस जो भी है ये क्यों न्यूज में आए, सबसे पहले तो आपको बता दूं हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, आप सभी को पता होगा, भारत के प्रधानमंत्री, जिन बच्चों को नहीं पता है उनको पढ़ना छोड़ देना चाहिए, ठीक है। देखो प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो विजिट करेंगे कहां पे, नाइजीरिया, ब्राजील और गुयाना। तो देखो यहाँ पे पड़ता है ब्राजील, मैप में लोकेशन आप आराम से देख पाएंगे। अगर आपको क्लियरिटी नहीं दिख रही है तो वहां पे क्वालिटी सेटिंग में ऊपर जाओ और क्वालिटी चेक कर, क्वालिटी को थोड़ा सा ज्यादा कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल ब्राजील नजर आएगा, ऊपर गुयाना नजर आएगा, और इधर हम बात करें तो नाइजीरिया नजर आएगा। तो यहाँ पे विजिट करने वाले हैं, तो बहुत अच्छी बात है। जो भी प्लेस ऐसे होते हैं जिसमें हमारे या तो प्रेसिडेंट साहब की विजिट होती है या हमारे वाइस प्रेसिडेंट जो है उनकी विजिट हो या फिर प्रधानमंत्री की, तो वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है और हमें पता होना चाहिए। इसी के साथ देखो अगर आपका कोई सजेशन कोई सुझाव है तो हमेशा की तरह बोलता हूं भाई कमेंट किया करो, आपके सजेशन मेरे लिए बहुत महत्व रखते हैं, आप मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो, ठीक है।